केंद्र सरकार आज 60 से ज़्यादा देशों के प्रतिनिध्यों को भारत बायोटेक और बायोजिकल एका द्वारा कराने जा रही है ये दोनों कमपनिया कोरोना वैक्सीन पर काम कर रही है इस मामले से जुड़े लोगों ने ये जानकारी दी है राजनाईकों को वैक्सीन पर काम कर रहे वैग्यानिकों के ओर से अब तक हुई प्रगती के बारे में बताया जाएगा भारत बायोटेक उन तीन कमपनियों में शामिल है जिन्होंने सरकार से आपात कालीन इस्तेमाल के लिए वैक्सीन की मंजूरी मांगी है देश में नवंबर में बड़ी कोरोना मरीजों की संख्या फिर तेजी से कम हो रही है मंगलवार को 32,169 केस सामने आये जबकि 402 संक्रमितों ने दम तोड़ दिया बीते 10 दिनों में 75,654 केस कम हुए देश में अब तक 97,35,000 केस आचुके है वही रहत की बात यह है कि इनमें से 92,14,000 मरीज ठीक भी हो चुके है जबकि 1,41,000 मरीजों की मुखे चुकी उच्परदेश के मुखे मंद्री योग्या दितनात के निर्देश पर कोविड-19 के वैक्सीन को लेकर मुखे सचिव ने मंगलवार को बैठक की मुखे सचिव राजिंद गुमार तिवारी ने बैठक में कई दिशन निर्देश जारी किये कोरोना वैक्सीन के सुरक्षी ट्रांस्पोर्टेशन और स्टोरेज को लेकर उन्होंने अधिकारियों से दो दिन में प्लान मांगा है मुखे सचिव ने इसके साथ ही वैक्सीन लगाने के लिए स्वास्थ करिमों के ट्रेनिंग प्रोग्राम की भी डिटेयर खलगती है 87 साल के डॉक्टर हरी शुक्ला और उनकी 83 साल की पत्नी रंजन शुक्ला को न्यू कैसल के एक अस्पताल में फाइजर बायो एन्टेक के टीके का पहला डोच दगा दुनिया में कोरोना मरीजों का आकड़ा 6 करोड 85 लाग के पार पहुँच गया है राहत की बात यह है कि 4 करोड 74 लाग से जादा लोग ठीक भी हो चुके हैं अब तक 15 लाग 62 थरजार से जादा लोग कोरोना के चलते दुनिया भर में जान गवा चुके हैं ब्रिटेन के साइंस चीफ ने कहा है कि भले ही देश में वैक्सीन आ गया हो लेकिन मुम्किन है कि अगली सर्गियों में भी ब्रिटेन के लोगों को मास्क लगाना पड़े